और जप क्रमांक दूसरा अध्याय के श्लोक संख्या तेईस। नयनं छिन्दन्ति शस्त्राणि, नयनं दहति पावकः, न चैनं क्लेदयन्त्यापो, न शोषयति मारुतः। यह आत्मा न तो कभी किसी शस्त्र द्वारा खंड किया जा सकता है, न अग्नि द्वारा जलाया जा सकता है, न जल द्वारा भिगाया या वायु द्वारा सुखाया जा सकता है। सारे हथियार तलवार, आग्नेयास्त्र, वर्षा के अस्त्र, चक्रवात आदि आत्मा को मारने में असमर्थ है। ऐसा प्रतीत होता है कि आधुनिक आग्नेयास्त्रों के अतिरिक्त मिट्टी, जल, वायु, आकाश आदि के भी अनेक प्रकार के हथियार होते थे। यहाँ तक कि आधुनिक युग के नाभिकीय हथियारों की गणना भी आग्नेयास्त्र में की जाती है। किंतु पूर्व काल में विभिन्न पार्थिव तत्वों से बने हुए हथियार होते हैं, होते थे। आग्नेयास्त्रों के समान जल के वरुणास्त्र होते, हथियार से होता था, जो आधुनिक विज्ञान के लिए अज्ञात है। आधुनिक विज्ञान को चक्रवात हथियारों का भी पता नहीं है। जो भी हो, आत्मा को न तो कभी खंड खंड किया जा सकता है, न कहीं वैज्ञानिक हथियारों से उसका संहार किया जा सकता है, चाहे उनकी संख्या कितनी ही क्यों न हो। मायावादी इसकी संख्या नहीं कर सकते, मायावादी इसकी व्याख्या नहीं कर सकते कि जीव किस प्रकार अपने अज्ञान के कारण उत्पन्न हुआ है। तत्पश्चात माया की शक्ति से आवृत हो गया, न ही आदि परमात्मा से जीव को विलग कर पाना संभव था। प्रत्युत सारे जीव परमात्मा से विलग हुए अंश हैं। क्योंकि वे सनातन अणु आत्मा है, अतः माया द्वारा आवृत होने की उनकी प्रवृत्ति स्वाभाविक है। हम्म। और इस तरह वे भगवान की संगति से पृथक हो जाते हैं। इसी प्रकार अग्नि के, जिस प्रकार अग्नि के स्फुलिंग अग्नि से विलग होते ही बुझ जाते हैं। यद्यपि इन दिनों के, इन दोनों के गुण समान होते हैं। वराह पुराण में जीवों को परमात्मा का भिन्न अंश कहा गया है। भगवत गीता के अनुसार भी वे शाश्वत शाश्वत रूप से ऐसे ही हैं। अतः मोह से मुक्त होकर भी जीव पृथक अस्तित्व रखता है, जैसा कि कृष्ण द्वारा अर्जुन को दिए गए उपदेश में, उपदेश से स्पष्ट है। अर्जुन कृष्ण के उपदेश के कारण मुक्त हो गया, किंतु कभी भी कृष्ण से एकाकार नहीं हुआ।
तो इस श्लोक में भगवान ने अर्जुन को आत्मा का बारे में और कुछ बताने के जा करके चार निषेधों के बारे में बताते हैं कि आत्मा इस चार प्रकार के आक्रमण से मर नहीं सकता, उसका नाश नहीं हो सकता। क्योंकि ये लड़ाई के मैदान में अर्जुन खड़े थे और युद्ध नहीं करना चाहते थे। उनका पास नाना प्रकार के दिव्य अस्त्र, बहुत आधुनिक अस्त्र था, वो अस्त्र चलाना नहीं चाहते थे विपक्ष सैन्य के ऊपर, क्योंकि वो अपने परिवार के सदस्य थे। तो अभी अर्जुन, भगवान अर्जुन को कहते हैं कि आपके पास ऐसा कोई भी ऐसा अस्त्र नहीं है, चाहे कोई दिव्यास्त्र, कोई मरणास्त्र, कोई वायव्यास्त्र, अग्नेयास्त्र, वरुणास्त्र, कुछ भी ऐसे अस्त्र नहीं जो आत्मा को, जीवात्मा को मार सके। नहीं कहते तू काहे को डरता है, तेरे पास जो भी कुछ है वो आत्मा को मारने के लिए समर्थ नहीं है। आत्मा इसी किसी भी अस्त्र में नहीं मर सकता। इसी, इसी को कहने के लिए भगवान न एनंग, एन मतलब जीवात्मा, न एनंग छिंदयंती छिद्यंती शस्त्राणि, शस्त्रा कोई शस्त्र के द्वारा उसको काट के पीस पीस नहीं किया जा सकता हथियार के द्वारा। तो इसमें एक बात तो आप लोग को निश्चित समझ में आता होगा, जब किसी को काटने के बाद कहा जाता है, जब भी किसी को गिला करने के बाद कहा जाता है, जिसको किसी को सुखाने का, जलाने का, ये सब के बाद कहा जाता है, तो मतलब कोई उसका आकार तो होगा ना, डेफिनेटली कोई आकार होगा। आकार नहीं हो तो गिला किसको करेंगे? जीरो को कुछ नहीं है, किसको गिला क्या गिला करेंगे, किसको काटेंगे, किसको सुखाएँगे, किसको जलाएँगे? तो निश्चित रूप से इस श्लोक से प्रमाणित होता है कि आत्मा के कोई आकार है, कोई साइज है, समथिंग is there आज आत्मा। हम देख नहीं पाते, that is our problem, लेकिन ऐसा नहीं कि आत्मा नहीं, आत्मा है, नहीं तो भगवान क्यों कहते हैं? कोई अर्थ नहीं होता है कहने का कि उसको काटा नहीं जा सकता। अरे को है ही नहीं, उसको काटने का फिर प्रश्न कहाँ उठता? कुछ अगर है ही नहीं आकार तो उसको गिला कैसे करें, जलाएँ कैसे, सुखाएँ कैसे? नो, समथिंग, कोई ना कोई निश्चित रूप से कोई आकार है, वो अस्तित्व है आत्मा के। तभी तो न एनंग छिंदंती शस्त्राणि, न एनंग दहति पावकः, न एनंग च क्लेदयन्ति आपो, न शोषयति मारुत। च मतलब भी ना उसको शस्त्र से काटा जा सकता, ना अग्नि से जला जा सकता, ना पानी से गिला किया जा सकता, ना वायु से सुखा। तो चार निषेध यही हुआ कि शस्त्र के द्वारा काटा नहीं जा सकता, और पावक मतलब अग्नि के द्वारा उसको जलाने से अग्नेयास्त्र में नहीं मार सकते। नाभिकीय प्रभुपाद बोलते हैं कि आजकल के जो परमाणु बम है, इस भी नाभिकीय ये सब आग्नेय अस्त्र है। न च एनम, उसको भी पानी से वरुणास्त्र द्वारा मारा नहीं जा सकता या गिला नहीं किया जा सकता। न च उसको भी शोषण मात्र को चक्रवात बम वायव्यास्त्र, वायु अस्त्र के द्वारा भी सुखाया नहीं जा सकता, कुछ फ़र्क नहीं पड़ सकता। ये आत्मा के चार प्रकार निषेध करके अर्जुन को कहते काहे को आप सोच रहे हैं? हम्म तो किसी प्रकार से उसको खंडित नहीं कर मारा नहीं जा सकता। इसी के कारण यही प्रमाण है कि आत्मा है शरीर में और उनका एक अस्तित्व है और कोई आकार है निश्चित रूप से। हम्म तो मायावादी लोग तो उसको मानना पड़े भगवान ने जो कहे तो लोग कहते हैं कि हाँ आत्मा अभी है क्योंकि भगवान परमात्मा है, क्योंकि आत्मा परमात्मा उनका विचार में समान होता है। बोलते हैं पीस पीस हो गए सब कट कर। अरे भाई पीस पीस हो गए कैसे? यहाँ काटा नहीं जा सकता, कुछ नहीं कह, खंडित नहीं कहते, पीस पीस हुए कैसे? जब एक आत्मा हुए टुकड़े टुकड़े हुए कैसे? हम्म इसका उत्तर वो नहीं दे पाते। इसके इस बोलते हैं उसे व्याख्या नहीं कर सकते कि कैसे वो अलग हुआ परमात्मा से। लेकिन हमारे वैष्णव आचार्यगण कहते हैं आत्मा भगवान का अंश है। मामे वंश जीव लोके जीव भूत सनातन, सनातन जीव का अंश है भगवान। लेकिन वो जो उदाहरण देते हैं जैसे कि अग्नि और उसको चिंगारी, चिंगारी समझते ना, वो कभी कभी अग्नि से मूल से अलग हो सकता है। जब अलग होता है तो बुझ जाता है, अग्नि के साथ रहता है तो जलता है। तो हम लोग का वही है, अलग हो। वो प्रश्न उठ के क्यों अलग हो गए? तो प्रभुपाद जी ने उत्तर देते हैं क्योंकि क्योंकि वे सनातन अणु आत्मा है, अतः माया द्वारा आवृत होने की उसकी प्रवृत्ति स्वाभाविक है। वो इस तरह ही भगवान के संगति से पृथक हो जाते हैं। क्योंकि हम लोग इतने छोटे हैं, we are so small and negligible, तो हमारी जो शक्ति है बहुत छोटे है, और माया का शक्ति भी भगवान का है, हम भी माया के, भगवान माया भी भगवान का है, तो माया हमको कैप्चर कर लेता है। Because we are so small, Maya is big, तो माया आपको कैप्चर कर लेते। कैप्चर करने का कैपेसिटी माया का है और हमारा कैप्चर होने का भी कैपेसिटी है। We are sufficient ability to be captured, to be captivated by Maya. हमारा ये समर्थता है, हमारा समर्थता नहीं माया से कुछ चैलेंज करके बच जाए। अगर भगवान के साथ रहे तो बच जाए, भगवान से हट जाने से तो माया फट से पकड़ ले। हम्म, भगवान से हटे कैसे? तो हमारे वैष्णव आचार्य कहते हैं कृष्ण भूली सही जी भगवान छा करे, निकटस्थ माया तारे झापटिया धरे। हम लोग का अंदर भोग करने का भावना आया, भोग करना टू एंजॉय, एंजॉय करने का भावना हमारे अंदर ठुस ठुस के भरा पड़ा है, लेकिन वो एंजॉय करने का तरीका नहीं पता। If you want to enjoy तो कृष्ण के द्वारा एंजॉय किया जा सकता है। You give enjoyment to Krishna, Krishna को भोग कराओ, भोग सुख दो, तो ऑटोमेटिक आपको भी भोग प्राप्त हो जाएगा। लेकिन हम independently separate from Krishna, Krishna से अलग होकर जब भोग सुख का विचार किए तो हो तो नहीं सकता, तो माया पकड़ लिया, अलग कर लिया, फिर भगवान से अलग, यही विचार कारण से अलग हुए। लेकिन जो ऐसा नहीं मानते, जो बोलते हैं आत्मा परमात्मा एक है, वो बोलते हैं नहीं, भगवान अपने इच्छा से एक बहुश्याम, एक तो थे ही, और टुकड़े टुकड़े हो गए। अरे टुकड़े किया नहीं जा सकता। यहाँ कहते हैं आत्मा को जो जीवात्मा को टुकड़ा नहीं तो परमात्मा को कैसे करेंगे? एक छोटा सा पीस भगवान का एक स्मॉलेस्ट अणु, अणु मात्र इतने छोटे पार्ट है, उसको भगवान कहते हैं कि उसको टुकड़ा किया नहीं जा सकता, असंभव है। हम्म, कभी कभी कोई सोचते होंगे नहीं उसको तलवार से, कभी कभी हम देखते हैं ना छिपकली कोई काट देते हैं, छिपकली की पूंछ काट दो, पूंछ भी जंप करता है और छिपकली भाग जाता है। देखे हम लोग ना, छिपकली की पूंछ काट देते हैं, कभी कभी पूंछ गिर कर छट छट होता है और छिपकली भाग जाता है। तो बोले देखो आत्मा को दो पीस कर दे, दो आत्मा जीवित है। नहीं नहीं, दो आत्मा नहीं है, आत्मा तो एक ही था, आत्मा रहता है हृदय में, छिपकली हृदय में था, भाग गया। लेकिन क्योंकि आत्मा शरीर में रहता, पूरा शरीर में उसका चेतना व्याप्त रहता है, चेतना व्याप्त पूरा शरीर में रहता था। लेकिन अभी जब उसको अलग कर दिया पूंछ को उससे, तो कुछ चेतना उसमें था, चेतना जाने में थोड़ा टाइम लगता है, तो इसलिए छट छट हुआ, फिर एक दो मिनट के अंदर शांत हो जाए, खत्म हो जाएगा, वो और छट छट नहीं हो पाएगा। जैसे सूर्य उदय रहते हैं आकाश में, लाइट रहता है, जब सूर्य अस्त हो जाते हैं इमीडिएटली अट्टे अंधकार नहीं होता था, थोड़ा टाइम लगता है धीरे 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 अंधकार होने में। चेतना जब व्याप्त रहता है शरीर में, चेतना को चले जाने में थोड़ा टाइम लगता है, धीरे धीरे जाता है, धीरे धीरे आता है भी, आने से भी टाइम लगता है। जैसे सूर्य उदय होते हैं, उदय होने से पहले चारों तरफ दिखाई पड़ता है, फिर सूर्य दिखाई पड़ते हैं। इस पर सूर्य जब अस्त हो जाते हैं फिर धीरे धीरे लाइट जाता है, फिर अंधकार होता है। तो इसी प्रकार चेतना जाने तक जो एक आध मिनट रहता है तो वही छट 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 कोई होते हैं, लेकिन आत्मा जहाँ रहता है वही चेतना रहता है। आत्मा चले जाने के बाद चेतना भी धीरे धीरे वो भी चला जाता है। तो इस प्रकार हम कभी नहीं सोचेंगे कि टुकड़ा कर देने से आत्मा का दो खंड हो गया, देखिए दो पीस दो आत्मा हो गए, छिपकली का एक पीछे हम आगे भाग, कि कोई मनुष्य के शरीर को एक दो टुकड़ा कर दिया जाए, भले दो टुकड़ा छोट छोट होंगे, लेकिन उसका मतलब नहीं कि जीवित है। जिसमें आत्मा होगा वही जीवित रहेगा और रह भी नहीं सकता है, कभी कभी आत्मा छोड़ के जा भी सकता है। हम्म, अगर किसी प्रकार से आत्मा को प्रोटेक्ट किया जाए तो जो जहाँ आत्मा है वहीं जीवित रहेगा, जहाँ आत्मा नहीं है यहाँ धीरे धीरे वो डेड हो जाएगा, सड़ जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं किसी प्रकार हथियार से आत्मा को टुकड़ा नहीं किया जा सकता। तो भगवान अर्जुन कहते हैं तो आप क्यों डरता है? और न च दहति पावक, आग में जलाया नहीं जा सकता आत्मा को किसी प्रकार के द्वारा, कोई अग्नेयास्त्र के द्वारा। इसमें पुराण आदि में कई ऐसे उदाहरण आपको मिलेंगे, हम्म, जो जैसे पृथ्वी महाराज की पत्नी अर्ची देवी ने वो अंततः आग में अपने पति के चरण को चिंता करते हुए हिमालय की चोटी में आग लगाकर आग में स्नान किए और आग में प्रवेश कर गई। ऐसे कई सतीदाह प्रथा में देखते हैं अग्नि में प्रवेश करते हैं और बाद में देखते हैं कि वो पति पत्नी दोनों वैकुंठ से आया दो विमान में अलग अलग जा रहे हैं अपने पति लोग। ऐसे बहुत पुराना से वर्णन है। अगर आग में अगर जीवात्मा नष्ट हो जाता तो फिर कैसे गया? नहीं, शरीर नष्ट हो जाए, कवर जला गया, वो नहीं जाते। वो तो आपने इच्छा के अनुसार जहां जाना, इच्छा भी नहीं मरता, ये जो सूक्ष्म शरीर वो भी नहीं मरता, मन बुद्धि अहंकार वो भी रहता है, आत्मा के साथ जाता है। केवल इस स्थूल शरीर जल जाता है, खंड खंड होता है, मरता है, सूखता है, गिला होता है। सूक्ष्म को भी ये कुछ नहीं कर सकता, आत्मा तो सूक्ष्माति सूक्ष्म है, उसमें क्या करेगा? तो इसलिए अब आग में जलाया नहीं जा सकता। उसके बाद नत कृदयंती आप हो, पानी में भी देखते हैं कितने जलचर प्राणी रहते हैं पानी में, उनका आत्मा को फर्क नहीं पड़ता। हम्म तो अनेक समय पुराण में उसी का वर्णन है अनेक कि जो लोग आग में भी जाते हैं किस प्रकार वो अपना आत्मा रहता है, फिर दूसरे शरीर को धारण करके जाते हैं, दूसरे लोग को जाते हैं। ठीक इसी प्रकार वायु के द्वारा भी किसी को सुखा नहीं जा सकता, किसी को आंच नहीं पहुंचा जा सकता आत्मा को। तो इस प्रकार अर्जुन को भगवान कहते हैं कि आपको कोई डरने का नहीं, लड़ाई करो, हो आपके पास ऐसा कोई ताकत नहीं, कोई शस्त्र नहीं जो आत्मा को मार पाएगा। हम्म और इस प्रकार चार प्रकार निषेध, ये कोई हथियार, आग्नेयास्त्र, वरुणास्त्र, वायुवास्त्र, ये तीन प्रकार का अस्त्र देखे बोले तुम सोचो मत, इसके द्वारा आत्मा कभी भी हम्म और आत्मा हमेशा, क्यों आत्मा खंड खंड नहीं होता? क्योंकि आत्मा का लक्षण वो भगवान के शाश्वत अंश है, तो इसलिए गुणतः क्वालिटी भगवान जैसे रहते हैं, ऐसे क्वालिटी रहता है सनातन के साथ में। लेकिन अति छोटा पीस होने के कारण वो माया के द्वारा मोहित हो जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि मोह से खत्म हो जाने के बाद फिर भगवान एक हो जाएगा। अभी मोहित है इसलिए अलग है। मायावादी ये भी कहते हैं हाँ हाँ अभी हम मायावश हैं क्योंकि हम भौतिक संसार में है, जैसे भौतिक संसार निकलेंगे नर नारायण भवेत, फिर हम नारायण हो जाएंगे। बोले नहीं, कभी भी नहीं होंगे। अर्जुन भगवत गीता सुन करके अपने मोह से मुक्त हो गए, क्या भगवान हो गए? क्या भगवान से एक हो गए? नहीं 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 नहीं, अर्जुन का सत्ता बना रहा, भगवान का सत्ता बना रहा। आप मोहित अवस्था में रहो या मोहमुक्त अवस्था में रहो, जीव हमेशा भगवान के अंश के रूप में अलग रहेगा। भिन्नांश इसको कहा गया, विभिन्न अंश। हमारा यही परिचय है, हम भगवान के विभिन्न अंश हैं, स्वांश नहीं है, विभिन्न अंश है। तो ओके।